आप लोगों में से शायद बहुत ऐसे कम लोग इस बात को जानते हैं कि भारत एक लिडिंग कंट्री है बायो गैस प्लैंट को इंस्टल करने में आज देश में 5 मिलियन से भी जादा छोटे और बड़े प्लैंट इंस्टल करे जा चुके हैं जिसमें महाराष्टर में सबसे ज्यादा हाजार के उपर प्लैंट इंस्टल करा जा चुका है और अब एही प्लैंट हमारे लिए एक वरदान सावित हो सकता है जिससे हम अपने ओयल डिपेंडेंसी को कम कर सकता है में खबर एह है कि सरकान ने 22 बरे प्लैंट को मंचूरी दे दी है उर्बन एरियाज में आपको बता दे एक फेबराडी मतलब 2023 और 2024 के बजेट में फाइनस मेनिस्टर निन्वला सितरामन जी का कहना था कि देज विदेश के अंदर करी 500 प्लैंट सेट अप किये जाएंगे जिसमें से 75 उर्बन एरियाज में इंस्टल किये जाएंगे और बचे हुए सभी रूरल एरियाज में किये जाएंगे दरसल इस प्लैंट में गिले और सुखे कच्र को इस्तेमाल करते हुए बायोमेथिन और कई अलग-अलग प्रकार के गैसेस को निकाला जाएगा जिससे electricity बनाया जा सकता है, water hitting करा जा सकता है और CNG के रूप में भी इस्तेमाल करा जा सकता है हरन की बात ए है कि आज अमारे देश में देल लाग metric ton के करीब ऐसे कच रहे जिसको हम इस्तेमाली नहीं करते है तो आप लोग अगर एफ वीडियो पसंद है तो लाइक और सब्सक्राइब करके जाना